होली से पहले दिल्ली में तापमान बढ़ने लगा है और गर्मी लोगों को परेशान करने लगी है। मार्च महीने की शुरुआत में मौसम जहां सुहाना था तो वहीं अब गर्मी लोगों को परेशान करने लगी है। लेकिन एक बार फिर मौसम सुहाना बनने जा रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में होली पर मौसम शुष्क बना रहेगा। इस दौरान धूप से आंशिक तौर पर राहत मिलेगी। वहीं अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। यानी कि होली के दिन मौसम थोड़ा सुहाना रहेगा। Delhi-NCR में शनिवार को आंशिक तौर पर बादल छाए रहेंगे। दिन में तेज हवाएं चलेंगी और हवाओं की स्पीड 21 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे रहेगी। वहीं 24 मार्च को Delhi-NCR में घने बादल छाए रहेंगे। इस दौरान भी तेज हवाएं चलेंगी। 25 मार्च से एक बार फिर मौसम साफ हो जाएगा। आपको बता दें कि होली के बाद मौसम शुष्क और गर्म रहेगा। बिहार के मौसम की अगर बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटों के दौरान राज्य के उत्तर पूर्वी भागों में कई स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिली। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान सुपौल, अररिया, किशनगंज, कटिहार, औरंगाबाद जिले के कुछ स्थानों पर तेज हवा के साथ बारिश देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग ने 23 मार्च को सुपौल, अररिया, किशनगंज, औरंगाबाद में बिजली गिरने की भी संभावना जताई है। साथ ही 24 मार्च को सीतामढ़ी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार के कुछ स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। यानी कुल मिलाकर बिहार में मौसम सुहाना बना रहेगा। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने 26 मार्च तक देश के अलग अलग हिस्सों में आंधी और बिजली गिरने की संभावना व्यक्त की है। साथ ही जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में गरज के साथ हल्की बारिश और बर्फबारी देखने को मिल सकती है। वहीं केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी में अगले दो दिन तक मौसम आर्द्र बना रहेगा। 23 से 26 मार्च के दौरान अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, उप हिमालयी पश्चिम बंगाल, सिक्किम में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। इस दौरान कई स्थानों पर बिजली गिरने की भी संभावना बनी है। 24 मार्च को पंजाब, हरियाणा में भी हल्की बारिश होने की संभावना है। साथ ही अगले 24 घंटों के दौरान ओडिशा, दक्षिणी तमिलनाडु, केरल, तटीय कर्नाटक में भी बारिश की संभावना है। वहीं यूपी में गर्मी और ठंड का मिलाजुला असर देखने को मिल रहा है। तेईस मार्च को यूपी में मौसम खुशनुमा बना रहेगा और होली तक मौसम ऐसा ही रहने वाला है। राजस्थान में मौसम विभाग ने अगले दो दिन प्रदेश में मौसम शुष्क रहने और उसके बाद अंत तक बैक टू बैक दो पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने का पूर्वानुमान जताया है, जिसके चलते होली के बाद कई जिलों में मेघगर्जन के साथ हल्की बौछारें गिरने पर गर्मी से आंशिक राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम विभाग के आकलन के अनुसार पश्चिमी राजस्थान में अगले 24 घंटे में पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की संभावना है। विक्षोभ के असर से बादलवाही रहने और कुछ स्थानों पर मेघगर्जन के साथ हल्की बूंदाबांदी होने के आसार। विक्षोभ का असर जयपुर सहित सीकर, चूरू, झुंझुनू, अलवर, भरतपुर, झालावाड़ में बना रहेगा।